दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका अपने YouTube channel TODAY UPDATE में। तो चलिए आज बात करने वाले हैं एक जो अनदर जॉब अपडेट के बारे में। तो यहाँ बताने वाले हैं कि बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट से यहाँ जॉब वैकेंसी निकाली गई है। तो मैं आज इस वीडियो में सारे डिस्ट्रिक्ट के बारे में बताऊंगा कि कौन-कौन सा डिस्ट्रिक्ट से कौन-कौन सा वैकेंसी निकाली गई है। और यहाँ पे all Jharkhand, ठीक है, all Jharkhand candidate यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ हम बताते हैं आपको कि ये जो है पहला कौन सा अपडेट है। तो ये उससे पहले बता दें, अगर आप मेरे YouTube channel पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे शुरू करते हैं। यहाँ बताते हैं ये जो है उप विकास आयुक्त का कार्यालय, जो कि ये पेयजल एवं स्वास्थ्य प्रमंडल जो कि आदित्यपुर यहाँ पे पूर्वी सिंहभूम की तरफ से निकाली गई है। तो क्या यहाँ पे निकाला गया है, जैसे कि यहाँ देख सकते हैं संविदा पर नियुक्ति संबंधित सूचनाएं निकाली गई है। तो पहला अगर बात करें तो यहाँ देख सकते हैं जल जीवन मिशन, जो कि जे जे एम जो यहाँ पे इसका शॉर्ट फॉर्म है। और यहाँ देख सकते हैं कि क्या पोस्ट है और कौन अप्लाई कर सकते हैं, क्या एजुकेशन होने वाली है आपकी यहाँ पे, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताते हैं। तो पहला बात करें तो एम आई एस जो कि कोऑर्डिनेटर का पोस्ट होगा, ठीक है। उसमें अगर पद की बात करें तो एक पद है जो कि आरक्षित अनारक्षित है, यानी कि you are कोटा से, तो आप यहाँ पे कोई भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं कोई भी डिस्ट्रिक्ट से, ठीक है, all Jharkhand में। तो यहाँ वेतन की बात करें तो यहाँ पे थर्टी फाइव थाउजेंड आपको यहाँ पे पर मंथ दी जाएगी, ठीक है। अब यहाँ बात करते हैं एजुकेशनल अनिवार्य योग्यता की, तो यहाँ पे देख सकते हैं मास्टर डिग्री इन, जो कि यहाँ एम बी ए होना चाहिए या एम एस सी अगर किए हैं zoology, chemistry, bio, bio chemistry, biotechnology, ठीक है, या पीजी किए हुए हैं डिप्लोमा इन रूरल डेवलपमेंट से, ठीक है, तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे सारी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन दे दी गई है। और एक्सपीरियंस की बात करें तो यहाँ देख सकते हैं थ्री इयर्स की आपकी एक्सपीरियंस होनी चाहिए इस डिपार्टमेंट में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं दूसरा पद की। तो यहाँ देख सकते हैं दूसरा पद जो कि है आई ई सी पद, जो कि ये कोऑर्डिनेटर का पोस्ट है, ठीक है। इसमें भी आपका वन सीट निकाली गई है, जिसमें से वेतन की बात करें तो थर्टी फाइव थाउजेंड पर मंथ यहाँ पे दी जाएगी, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे कि कौन अप्लाई कर सकते हैं, क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, तो यहाँ देख सकते हैं M B A, H R, M S C zoology, chemistry या बायोटेक्नोलो-, बायोकेमिस्ट्री या बायोटेक्नोलॉजी से या पीजी से किए हुए हैं, ठीक है, डिप्लोमा इन रूरल डेवलपमेंट, ठीक है, तो यहाँ आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं कि सारी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ दे दी गई है। बात करते हैं एक्सपीरियंस की, यहाँ पे तो थ्री इयर्स आपकी यहाँ पे एक्सपीरियंस होनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं M S Word, M S office या एम, यहाँ एम एस वर्ड एक्सेल में आपकी यहाँ पे कंप्यूटर नॉलेज होनी चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं दूसरा पोस्ट की, तो यहाँ देख सकते हैं दूसरा पोस्ट है स्वास्थ्य भारत जो कि स्वच्छ भारत मिशन जो कि ग्रामीण का है, ठीक है। इसमें अगर पोस्ट की बात करें तो यहाँ देख सकते हैं पोस्ट डिस्ट्रिक्ट जो कि S M S S B M जो कि सम S L W M coordinator का है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं कि एक पोस्ट निकाला गया है जिसमें वेतन की बात करें तो यहाँ चालीस हज़ार पर मंथ दी जाएगी। और यहाँ बात करते हैं पद की, और सॉरी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो एम बी ए जो कि पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री अगर आपके पास है तो भी यहाँ आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं डिप्लोमा इन रूरल डेवलपमेंट, ठीक है, अगर आप किए हुए हैं तो यहाँ आप अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस की बात करें तो यहाँ देख सकते हैं five years work experience after the complete of यहाँ पे देख सकते हैं कोर्स के बाद, ठीक है, या थ्री इयर्स की आपके पास है तो यहाँ भी अप्लाई कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कि यहाँ पे अनिवार्य शैक्षणिक क्या क्या है, शर्तें क्या क्या है। यहाँ पे देख सकते हैं कि शर्तें आपकी यहाँ पे दी दी गई है, जो कि यहाँ पे स्वच्छ भारत मिशन एवं जल जीवन मिशन दोनों के लिए अंतर्गत परमंडलीय स्तर पर कार्य करने की यहाँ पे संस्थागत संचालन किए जा रहे हैं, ठीक है, जो कि यहाँ पे दिया गया है। दूसरा बात करते हैं आयु सीमा की, तो यहाँ देख सकते हैं इक्कीस वर्ष आपकी न्यूनतम होनी चाहिए और मैक्सिमम है फिफ्टी फाइव ईयर्स। और आपकी एज जो है आप यहाँ देख सकते हैं कि इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस से काउंट की जाएगी, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट यहाँ पे राष्ट्रीयता की, तो यहाँ देख सकते हैं आवेदन भारत का नागरिक होना चाहिए, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं सबसे इम्पोर्टेंट कि आपको अप्लाई कैसे करनी है। तो यहाँ देख सकते हैं कि दी गई आवेदन प्राप्त की तिथि जो है इच्छुक उम्मीदवार वो सभी वांछित प्रमाण पत्र मैट्रिक इंटर जो स्नातक एवं अंतिम शैक्षणिक जो कि योग्यता है अनुभव प्रमाण पत्र के साथ यहाँ छाया प्रति आपको क्या करनी है, यहाँ पे देख सकते हैं साथ यहाँ सौ भी प्रमाणित करके, ठीक है, ये जो ईमेल आईडी है, जो यहाँ ईमेल आईडी दे दी गई है, इस ईमेल आईडी में चौबीस एक दो हज़ार बाईस तक आपको पाँच बजे तक भेजनी है, ठीक है। तो यहाँ पे कोई भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप अपना सारे डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे ईमेल आईडी पे सेंड कर सकते हो, ठीक है। और उसके बाद आगे यहाँ बात करते हैं कि देख सकते हैं यहाँ सारी चीज़ आपकी दे दी गई है, ठीक है, जैसे कि यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। ये अंतिम तिथि की बात करें तो ये चौबीस तक है, तो जल्द से जल्द आप अब यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। चलिए नौ नेक्स्ट आपको यहाँ पे दिखाते हैं कि और कौन सा विज्ञापन निकाला गया है। दूसरा अगर यहाँ बात करते हैं तो यहाँ देख सकते हैं कि आपका ये जिला स्वास्थ्य समिति लातेहार के तरफ से, जो कि यहाँ ऑल झारखंड कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के अंतर्गत ये निकाला गई है, निकाला गया है, ठीक है। इसकी अंतिम तिथि की बात करें तो यहाँ देख सकते हैं कि 10 फरवरी तक आपकी अंतिम तिथि दी गई है। तो चलिए इसमें कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं, इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करते हैं। यहाँ बताते हैं कि ये जो है ला, देख सकते हैं अंतर्गत लातेहार जिला हेतु जिला कार्यालय समन्वयक पद के लिए यहाँ पे देख सकते हैं संबंधित के आधार पर चयन नियुक्ति के लिए ये जो एड्रेस दी गई है, जैसे कि जिला नियोजनालय कार्यालय लातेहार के माध्यम से निबंधित डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से यहाँ आवेदन आप जमा कर सकते हैं। और बताते हैं कि यहाँ कौन सा पोस्ट है, तो यहाँ देख सकते हैं ये जो है जिला कार्यालय समन्वयक का, का पोस्ट है, जो कि ये एक पोस्ट पे निकाली गई है। और बात करते हैं अनारक्षित की पोस्ट है, यानी कि कोई भी कैंडिडेट यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो एम बी बी एस या M B A in health care और मास्टर ऑफ हेल्थ हॉस्पिटल यहाँ देख सकते हैं, अगर किए हुए हैं तो यहाँ आप अप्लाई कर सकते हैं। दो साल की आपके पास यहाँ मिनिमम आपके पास एक्सपीरियंस होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं up to forty five year age तक की कैंडिडेट यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। बात करें यहाँ वेतन माह की तो यहाँ फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ आपको यहाँ पे दी जाएगी। यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे सारी शर्तें दी गई है, जैसे कि यहाँ आवेदन के लिए जैसे कि चयन प्रक्रिया के निर्धारित प्राप्त आवेदन की जो कि संख्या आधार पर जिला चयन समिति का यहाँ पे नियमानुसार किए जाएंगे, ठीक है। मेधा सूची, उसके बाद चयन प्रक्रिया के यहाँ पे दी गई है कि क्या जिला के चयन समिति जो कि है यहाँ पे सुरक्षित होंगे, ठीक है, समिति में सुरक्षित होंगे, ठीक है। सारी चीज़ यहाँ दे दी गई है। ये वेबसाइट दिया गया है, ठीक है। इस वेबसाइट में आप यहाँ पे फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ बताते हैं चयन की यहाँ पे सारी शर्तें दी गई है, जैसे कि यहाँ सारा चीज़ यहाँ पे दे दिया गया है। आवेदन की अगर बात करें तो कैसे आवेदन करनी है तो यहाँ बताते हैं आपको। जैसे कि यहाँ दिया है आवेदन पत्र जो है मात्र निबंधित डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से यहाँ पे स्वीकार किए जाएंगे। आवेदन पर स्थानीय जो कि रोजगार कार्यालय के जो कि माध्यम से प्राप्त किए जाएंगे, ठीक है। तथा नियुक्ति हेतु यहाँ पे कर यहाँ पे कर्मियों का नियोजन नहीं होगा, ठीक है। ब्लॉक संबंधी के आधार पर स्वीकार आवेदन जो कि विरुद्ध उन्हें कार्य करने की अनुमति की जाएगी, तो यहाँ पे दे दी गई है। और यहाँ पे देखिए और जितनी भी यहाँ पे गाइडलाइंस दी है सारी गाइडलाइंस यहाँ पे दे दिया गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप, अगर आप बात करें आवेदन फ़ी की तो कैसे आवेदन फ़ी आपको यहाँ पे देना है। तो आवेदन शुल्क की बात करें, प्रक्रिया कोटा में आवेदन शुल्क आपको चार सौ रुपया का डिमांड ड्राफ्ट के आधार पर यहाँ पे संलग्न करना अनिवार्य होगा, जो कि ये डिमांड ड्राफ्ट बनेगी। यहाँ देख सकते हैं डिमांड ड्राफ्ट बनेगी जो कि सिविल सर्जन लातेहार के नाम से पद जो कि भुगतान हेतु जो कि लातेहार में होगा, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है। यहाँ बात करते हैं लास्ट है इसका, जैसे कि यहाँ देख सकते हैं आवेदन पत्र के लिए जो कि यहाँ पे कहाँ आपको भेजनी है पता की अगर बात करें तो यहाँ दिया गया है जिला नियोजनालय पदाधिकारी, जिला जो कि नियोजनालय कार्यालय लातेहार को आपको यहाँ पे भेजना है। ये जो पति पता दिया हुआ है इस पता पे आपको या तो यहाँ पे देख सकते हैं निबंधित डाक या स्पीड पोस्ट के माध्यम से यहाँ पे आपको समर्पित करनी है। तो ये था कि हम आपको बता दिए कि इसकी क्या नोटिफिकेशन थी और इसकी क्या आवेदन है। यहाँ देख सकते हैं ये आवेदन को आपको प्रिंट आउट करना है, ठीक है।
ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे सारी चीज़ें आपको फुलफिल करना है, जैसे कि यहाँ पे आपका ना फ़ोटो होगा, नाम लिखना है आवेदक का, यहाँ आवेदक का पद लिखना है, ठीक है, पिता का नाम, जन्म, फ़ोन नंबर, ये सारी चीज़ें आपको फुलफिल करनी है इस आवेदन में, ठीक है। इस आवेदन में फुलफिल करने के बाद यहाँ फाइनली आपका यहाँ पे साइन होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डिमांड ड्राफ्ट की सारी जानकारी यहाँ पे लिखनी है कि डिमांड ड्राफ्ट नंबर लिखना है, डेट इशू लिखना है, ठीक है, और कौन सा बैंक से है वो लिखना है। तो यहाँ सारी चीज़ें आपको लिख करके यहाँ पे आपको ये जो पति पता था इस पता पे आपको यहाँ पे स्पीड पोस्ट करनी है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट दिखाते हैं कि और कौन सा ज़िले से निकाला गया है, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं कि और जो डिस्ट्रिक्ट से निकाला गया है ये जो है आपका जो कि असैनिक शल्य चिकित्सा मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी साहेबगंज की तरफ से, जो कि ये जिला स्वास्थ्य समिति साहेबगंज से निकाली गई है, जो कि विज्ञापन संख्या जीरो तीन दो हज़ार इक्कीस निकाला गया है। तो इसमें हम बता दें कि कौन सा पद निकाली गई है। तो यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ आवेदन के लिए जो कि लिखा लिखा गया है कि नियुक्ति हेतु तो आवेदन पत्र किए जाएंगे, जो कि आवेदन का अभ्यर्थियों का आवेदन जो है निबंधित स्पीड पोस्ट, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं, या हाथों हाथ के माध्यम से यहाँ पे इकतीस एक दो हज़ार बाईस तक तीन बजे तक आपको यहाँ पे जमा करनी है, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं कौन सा पोस्ट निकाला गया है। तो ये जो है जिला कार्यालय समन्वयक का पोस्ट निकाला गया है, जो कि एक पोस्ट है, ठीक है, जिसमें से आपको यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ दी जाएगी। चलिए बात करते हैं यहाँ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। तो यहाँ देख सकते हैं एम बी बी एस या एम बी ए किए हुए health in master of hospital, जो कि एडमिनिस्ट्रेशन जो कि यहाँ दिया है, मास्टर ऑफ जो कि public health full time regular university degree आपकी होनी चाहिए, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे एक्सपीरियंस की, तो दो साल आपकी यहाँ पे एक्सपीरियंस होनी चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताते हैं यहाँ पे आप आ, जो कि आवेदन आपको करनी है, आवेदन रूप यहाँ पे अंतिम रूप से जो कि तैयार मेगा सूची साहेबगंज जिला के वेबसाइट पे ही डाल दिया जाएगा, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। उसके बाद सिविल सर्जन के यहाँ पे कार्यालय सूची पट पर भी वहाँ पे लगा दिया जाएगा। तो यहाँ भी आप आवेदन जल्दी से जल्द कर सकते हैं। ये आवेदन करने की ये जो है आपकी भेजने की ये आपकी एड्रेस है, जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है। तो ये था आज के लिए जितनी भी इंफॉर्मेशन थी सारे डिस्ट्रिक्ट सारे डिस्ट्रिक्ट से हम आपको बता दिए। I hope कि सारी चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। अगर मेरे टेलीग्राम और मेरे व्हाट्सएप ग्रुप को नहीं ज्वाइन किए तो जल्द से जल्द ज्वाइन कर लें। तो आज के लिए इतना ही था। अगर मेरे यूट्यूब चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।